हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रेमेडी लेकर आई हूँ, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए बिना देरी करते हुए आज की जो हम रेमेडी बनाने वाले हैं उसको शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं आठ दस नींबू। जी हाँ, इन नींबुओं से ना हम बहुत ही अमेजिंग चीज़ बनाने वाले हैं, जो कि हमारे पूरी गर्मी बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। और ये गर्मियों में हर घर में हर लेडी को बनाकर रखनी चाहिए, क्योंकि ये जो चीज़ है ना बहुत ज़्यादा काम की है। तो यहाँ पर मैंने सारे नींबू मिक्सी के जार में डाल दिए हैं और इन्हें हम अच्छे से बिना पानी डाले पहले एक दो बार पीस लेंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसको अच्छे से इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पहले एक बार बिना पानी के किया था, उसके बाद फिर थोड़ा सा पानी करके किया है, क्योंकि अगर आप पहले बार में पानी डाल देंगे ना तो ये अच्छे से पिसेगा नहीं। और अगर आप पहले थोड़ा थोड़ा बिना पानी के पीस लेंगे तो ये बहुत अच्छे से बारीक पिस जाता है। तो कुछ इस तरह से पिस कर ये तैयार हो गया है। तो चलिए मिक्सी को हटा देते हैं एक साइड में और उसके बाद इसको अच्छे से हम किसी दूसरे बर्तन में छान लेते हैं। और इसको छान कर हमें इसका पूरा पानी जो रस है ना वो निकाल लेना है। और थोड़ा सा पानी आप जार में डालकर इस पानी को थोड़ा थोड़ा डालकर छन्नी में छानते हुए इसका पूरा रस जूस निकाल लीजिए। और जूस निकालने के बाद ना आपको छिलके भी बिल्कुल नहीं फेंकने हैं। छिलकों का भी एक बहुत ही अच्छा यूज़ है, उसका भी मैं वीडियो में आगे आपको बताऊंगी। उससे पहले अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी ज़रूर से शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प मिल सके। तो यहाँ पर मैंने करीबन एक से डेढ़ गिलास पानी इसमें थोड़ा थोड़ा डालकर छान लिया और उसके बाद इसको जो हमारा ये थोड़ा सा जूस पल्प बचा है इसको भी दोबारा से हम मिक्सी में पीस कर और अच्छे से दबा दबा कर इसका जूस निकाल लेंगे। इसके बाद ना हम इस जूस में आगे पानी और भी ऐड करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें कुछ चीज़ें और ऐड करनी है, जिसके बाद ही ये हमारी जो रेमेडी है वो बहुत अच्छे से बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर एक सॉल्यूशन बना रहे हैं हम, जो कि गर्मियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदे की चीज़ है। नींबू आप सबको पता है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है, चाहे फिर वो नींबू पानी हो या फिर हम नींबू से कुछ और भी बनाएँ। तो यहाँ पर मैंने जो डेटॉल है उसकी छोटी शीशी ली है और उसके बाद मैं इसमें दो ढक्कन, दो चम्मच भर के, बड़ी वाली जो चम्मच होती है ना वो भर के हम इसमें डिटॉल डाल देंगे। और डिटॉल मैंने कुछ इतनी डाली है, देख सकते हैं आप शीशी में मेरी आधी से थोड़ी कम बची है, इतनी डिटॉल मैंने इसमें डाली है। इतनी डिटॉल डालना ज़रूरी है, आपने अगर दस नींबू लिए हैं। और ये आप एक दिन बनाकर रख लेंगे ना तो आप देखेंगे इसको आप महीनों छः महीने यूज़ कर सकते हैं। जितने हमने नींबू लिए थे उतने ही हम इसमें नैप्थलीन बॉल्स लेंगे। तो ये क्लिप स्टार्टिंग की है, यहाँ पर नैप्थलीन बॉल हम गिन कर डालेंगे। जैसे हमने दस नींबू लिए हैं तो हम दस ही नैप्थलीन बॉल डालेंगे। इस मेजरमेंट का आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, क्योंकि नैप्थलीन बॉल अगर आप कम डालेंगे तो ये इतनी इफेक्टिव रेमेडी नहीं बनेगी। तो जितनी आपको नींबू लेने हैं उतने ही आपको नैप्थलीन बॉल लेनी है। तो इनको इस पैकेट में डालकर और अच्छे से इनका फाइन पाउडर बना लेंगे। जितना आप फाइन पाउडर बना लेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। तो चलिए इनको फटाफट से अच्छे से किसी भारी खल्लड़ या उसकी मदद से इनको कूट लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने अदरक कूटने वाले खल्लड़ से इसको कूटना शुरू कर दिया। इस तरह से जब आप इसका पाउडर बनाते हैं बहुत ही आसानी से इसका पाउडर बन जाता है।
अब हमारा ये जो सॉल्यूशन है ना, ये आपका बहुत ही मल्टीपर्पज़ सॉल्यूशन बनकर तैयार हो गया है। इस सॉल्यूशन से आप अपने घर के सारे कीड़े मकोड़े, मच्छर मक्खी सब दूर तो भगा ही सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ अगर आपने इसको डेली अपने पोछे में डालना शुरू कर दिया ना, तो फिर तो आपके घर में बहुत ही अच्छी तो खुशबू आएगी और कोई भी कीड़ा मकोड़ा आपके घर में बिल्कुल नहीं बचेगा। और आपको पता है, आप लोग जब कभी नींबू अगर काटते हैं, आपने ध्यान दिया हो कभी हम अचार वगैरह के लिए नींबू काटते हैं तो अगर हमारा फर्श पे एक बूंद गिर गई है नींबू की, तो वहाँ पर एकदम जो गंदगी होती है वो साफ़ हो जाती है। तो यहाँ पर तो हमने ढेर सारे नींबू लिए हैं, तो नींबू का रस जो होता है वो सफाई के लिए बहुत ज़्यादा काम की चीज़ होती है। और डेटॉल और नैप्थलीन बॉल हमारी जो है वो मच्छर मक्खियों को दूर रखती हैं, जर्म फ्री रखती हैं जो डेटॉल होती है, ये सब बात को पता है। तो इसलिए हमने यहाँ पर सारी चीज़ें वो ली हैं जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा गर्मियों में काम देने वाली हैं। तो पोछे में डालकर यूज़ करिए या फिर आप इसकी किसी स्प्रे बॉटल में इसको भर लीजिए। अब भरने के लिए उससे पहले आपको क्या करना है, जितना आपने इसमें पूरे मिक्सचर में हमने चार ग्लास पानी का इस्तेमाल किया है, तो ये करीबन एक लीटर बनकर तैयार हो जाता है दस नींबुओं का। दस नींबू, दस नैप्थलीन बॉल और करीबन दो बड़े वाले चम्मच जो होते हैं उससे दो चम्मच डेटॉल। ये परफेक्ट मेजरमेंट है आपका एक लीटर सॉल्यूशन के लिए। अब ये एक लीटर सॉल्यूशन आपका कम से कम डेढ़ दो महीने चलेगा, क्योंकि आपको पोछे की बाल्टी में एक ढक्कन इसमें इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर मैं बॉटल में भरने के लिए छोटी बॉटल का इस्तेमाल कर रही हूँ। छोटी बॉटल का जो मुँह होता है वो छोटा होता है और बड़ी का बड़ा होता है। तो इसका यहाँ पर कीप जैसा हम इससे बना लेंगे। अगर आपके घर में कीप है तो आप कीप की मदद से इसे दूसरे बॉटल में अच्छे से भर कर रख लीजिए। अब ये सॉल्यूशन आपका महीनों बिल्कुल ख़राब नहीं होता है और जब आप इसकी मदद से ना अपने घर की सफाई करेंगे, जैसे आपकी खिड़की जंगले वगैरह हैं या फिर कोई भी मतलब आपका फर्नीचर है, तो आप हल्का सा इसे पानी में डिप की डाल दीजिए और उसमें अपना कपड़ा डिप करके अपने घर की फर्नीचर वगैरह की आप जब सफाई करेंगे ना, तो आप देखेंगे सफाई तो होगी होगी और आपके घर से ना सारी कीड़े मकोड़े बाहर चले जाएंगे। क्योंकि नैप्थलीन बॉल की महक अजीब, बहुत ही अजीब होती है, लेकिन वो कीड़े मकोड़ों को बिल्कुल पसंद नहीं होती और डिटॉल जो होती है वो जर्म फ्री करती है। तो है ना कमाल की चीज़। तो इस तरह से ये सॉल्यूशन आपको गर्मियों में भर बनाकर रख लेना चाहिए। तो बहुत ही आसान ट्रिक है इसे बनाने के लिए, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब आप एक बार ट्राई करेंगे तब आपको पता चलेगा कि ये कितनी काम की चीज़ है। तो I hope आपको मेरी ये जो ट्रिक है ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि आप मेरी वीडियो किस गाँव या किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thanks कर सकूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने पूरा इसको भर लिया है और थोड़ा सा हमारा मिक्सचर जो है ना वो नीचे की साइड गाढ़ा हो जाता है, तो उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके हम इसको इसमें डाल देंगे। हमें वेस्ट तो बिल्कुल भी नहीं करना है। और जब आप अपने किचन वगैरह में काम करते हैं, देखते हैं मक्खियाँ बहुत ज़्यादा आती हैं, तो जब भी आप सफाई कर रहे हैं तो आप इसको बाद में जब काम ख़त्म हो जाए आपका तो इसकी कुछ स्प्रे जो होती है ना, आप अगर अपने किचन में स्प्रे कर देंगे तो आप देखेंगे कि बिल्कुल इतनी अच्छी महक आने लगती है और कोई भी मक्खी नहीं रहती है किचन में। तो यहाँ पर अगर आपके पास स्प्रे बॉटल है तो, तो इसमें से आधा स्प्रे बॉटल में पलट लीजिए और आधा आप इसे भर कर रख लीजिए। और अगर आपको पोछे के लिए ही बस इस्तेमाल करना है तो आप इसे इस तरह से भर कर रख लीजिए। और जब भी आप पोछा लगाएं तो एक ढक्कन भर के अपनी बाल्टी में इस सॉल्यूशन को डाल लीजिए। तो इससे क्या होगा कि आपके पोछे में सफाई के साथ साथ महक भी आएगी और इससे बहुत ही बैक्टीरिया फ्री आपका घर हो जाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ इस बॉटल में ना थोड़ी सी स्प्रे बॉटल का भी इस्तेमाल किया। जैसे मेरे पास स्प्रे बॉटल है तो उसका आप चाहें तो उसे भरें या ना भरें, इसी में आप अपना जो इस तरह के आते हैं स्प्रे बॉटल के उसको इसी में लगा सकते हैं। तो आप इससे स्प्रे जब करेंगे तो आपका जो स्प्रे है बहुत अच्छी तरीके से हो जाएगा। तो I hope आपको मेरा ये आइडिया ज़रूर पसंद आया होगा। तो चलिए ऐसी अमेजिंग आइडिया के साथ मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।